Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे बिहार शिक्षक भर्ती संबंधित कुछ आप लोगों के डाउट्स की, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स की, कुछ ऑफिशियल जानकारी की। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले बात करेंगे परीक्षा तिथि को लेकर। तो दोस्तों, EXAM तय समय पर होने जा रहा है, तैयारी हो रही है। आप देख सकते हैं 24 से 27 अगस्त के बीच में सभी महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय जो हैं यहाँ पर EXAM होंगे और इसकी तैयारी चल रही है। देख सकते हैं पत्र वगैरह इस संबंध में जारी हो रहे हैं। फॉर्म की लास्ट डेट के बारे में बात करें तो बीपीएससी के अध्यक्ष ने दिए हैं संकेत और लास्ट डेट बढ़ाए जा सकते हैं, लेकिन परीक्षा तारीखों में कोई बदलाव नहीं होगा। अध्यक्ष साहब का ये कहना है कि जितना समय सर्वर डाउन रहा उतना ही समय दिया जाएगा एक्स्ट्रा, ताकि वो कंपनसेट हो सके और परीक्षा तय समय पर ली जाएगी। एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर आवेदन हो रहा है। तीन चार दिन या पाँच दिन मैक्सिमम लास्ट डेट बढ़ सकता है। पिछले एक सप्ताह से छात्र परेशान है, आवेदन नहीं हो रहा, सर्वर में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है और लास्ट समय में आवेदन भी अब काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं, जिसकी वजह से वेबसाइट में काफ़ी दिक्कत हो गई है। एक फॉर्म भरने में दो से तीन घंटे चार घंटे लग जा रहे हैं। बीपीएससी ने अधिकारियों को अभ्यर्थियों के समक्ष आ रही दिक्कतों को हल करने के आदेश दिए हैं और ये भी कहा है कि अंतिम तिथि बढ़ने की पूरी उम्मीद है। आयोग ने अभ्यर्थियों को सलाह दी है कि वो देर रात या सुबह उठकर आवेदन करें, क्योंकि इस समय सर्वर पर लोड कम रहता है। फिलहाल इस समय जो कुल आवेदन है उनकी संख्या तीन लाख पहुंच गई है। शुरुआत में आवेदन काफ़ी कम आए थे, लेकिन इस समय आवेदन काफ़ी तेज़ी से आ रहे हैं और टोटल तीन लाख आवेदन प्राप्त हो गए हैं। ये अभी डेटा जो है वो आज का है। जब ये खबर प्रकाशित हुई है अब तक तो आंकड़ा तीन लाख भी पार कर चुका होगा। बात करते हैं आज की अगली अपडेट की। उत्तर प्रदेश के 300 से अधिक छात्रों के जो आवेदन हैं वो निरस्त हो गए हैं। आवेदन क्यों निरस्त हुआ है? क्योंकि ये लोग गलत तरीके से आरक्षण लेना चाहते थे। इतनी बड़ी भर्ती है, अदर स्टेट के लिए भी यहाँ पर मौका है जो अनरिजर्व सीटें हैं, लेकिन कुछ लोग गलत तरीकों पर आतुर रहते हैं। उनको एक करोड़ सीट मिल जाए तो भी वो सोचेंगे कहीं ना कहीं से कोई गड़बड़ी करके हम यहाँ पर नौकरी ले लें। तो राज्य में शिक्षक भर्ती का आरक्षण का लाभ पाने के लिए जो फर्जी तरीके अपना रहे थे, जाति और आवासीय प्रमाण पत्र बनवा रहे थे, ऐसे 300 लोगों के आवेदन निरस्त हो गए हैं और अभी 200 पर जांच चल रही है। तो इस तरीके का काम बिल्कुल भी ना करें। यदि आपने एक बार ये प्रमाण पत्र बनवा भी लिए तो भी आप बाद में पकड़े जाएंगे। जैसे ही वो आवेदन निरस्त होता है, जानकारी मिलती है, तो आपका बना हुआ आवेदन बेकार हो जाएगा। जब वो ऑनलाइन चेक होगा तो वहाँ पर आप पकड़े जाएंगे। तो गलत तरीके से बिल्कुल भी कोशिश ना करें नौकरी पाने का। 500 में से देख सकते हैं 300 आवेदन निरस्त हो गए हैं, शेष की जांच चल रही है। और सीईओ ने बताया कि किसी भी कीमत पर बाहरी लोगों का प्रमाण पत्र नहीं बनेगा। यूपी के लोगों को दिए गए आवेदन निरस्त किए जा रहे हैं। हल्का कर्मचारियों को जांच करने के बाद रिपोर्ट देने का निर्देश दिया गया है। जिनके प्रमाण पत्र बन गए थे उनके भी निरस्त किए जा रहे हैं।
तो शिक्षक भर्ती में बीडीओ के पुत्र समेत 300 लोगों के आवेदन निरस्त हो गए हैं। तो ये रही दोस्तों आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.